नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राकेश और इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोगों को कवि-ऋतुराज जी की रचनाएं, काव्यगत विशेषताएं, भाव पक्ष, कला पक्ष और साहित्य में स्थान बताएंगे। तो सबसे पहले देखते हैं रचनाएं। तो ऋतुराज जी की रचनाएं हैं एक मरण धर्मा और अन्न। क्या? एक मरण धर्मा और अन्न, पुल पर पानी। इसके बाद काव्यगत विशेषताएं हैं। तो काव्यगत विशेषताओं की बात की जाए तो भाव पक्ष और कला पक्ष से हम काव्यगत विशेषताएं लिख सकते हैं। जो वाक्य भाव पक्ष और कला पक्ष में लिखे जाते हैं उनसे कुछ वाक्य निकाल करके काव्यगत विशेषताएं लिख सकते हैं। तो देखते हैं जो भाव पक्ष है वो किस प्रकार से है। भाव पक्ष ऋतुराज जी ने लोगों की चिंताओं को अपने लेखन का विषय बनाया। ऋतुराज जी ने लोगों की चिंताओं को अपने लेखन का विषय बनाया। उनकी कविताओं में दैनिक जीवन के अनुभवों का यथार्थ है। क्या है? उनकी कविताओं में दैनिक जीवन के अनुभवों का यथार्थ है। ऋतुराज जी आसपास रोजमर्रा में घटित होने वाले सामाजिक शोषण और विडंबनाओं पर निगाह डालते हैं। क्या कहते हैं? निगाह डालते हैं। इस दृष्टि से वे कल्पना लोक के कवि न होकर यथार्थ जीवन के कवि कहे जा सकते हैं। इसके बाद देखते हैं कला पक्ष। कला पक्ष इस प्रकार से ऋतुराज जी ने कविताओं में दैनिक जीवन के सामान्य शब्दों का उपयोग किया। क्या किया ऋतुराज जी ने कविताओं में दैनिक जीवन के सामान्य शब्दों का उपयोग किया। यह सामान्य शब्द। उनकी भाषा अति सहज और सरल है। कैसी है? अति सहज और सरल है, जिसमें तत्सम, तद्भव, देशज तथा विदेशी शब्दों का उपयोग देखा जा सकता है। तथा विदेशी शब्दों का उपयोग देखा जा सकता है। उन्होंने अभिधा, लक्षणा, व्यंजना तीनों शब्द शक्तियों का सफल उपयोग किया। कौन कौन सी शक्तियों का उपयोग किया है? अभिधा, लक्षणा, व्यंजना तीनों शब्द शक्तियों का सफल उपयोग किया है। उनकी काव्य रचनाओं में श्रृंगार तथा करुण रस भी पाए जाते हैं। उनकी काव्य रचनाओं में श्रृंगार तथा श्रृंगार तथा करुण रस भी पाए जाते हैं।
साहित्य में स्थान। तो ऋतुराज जी का हिंदी साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान है। ऐसा ऋतुराज जी का हिंदी साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान है। उन्होंने हिंदी उन्होंने हिंदी साहित्य को अपनी रचनाएँ अमूल्य धरोहर के रूप में प्रदान की हैं। तो हे गाइस, यदि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें। धन्यवाद।